तो आज है सावन महीने का पहला सोमवार और आज मैं आपके साथ फिर से शिवजी की ये तीन पेंटिंग शेयर करूंगी ये तीनों मीनी पेंटिंग हैं जिसके लिए मैंने एफाइप साइज के पेपर को डिफेंट डिफेंट साइज में कट करके उस पर ये आर्ट वर्क्स ड्रॉक किये हैं तो चलिए पेंटिंग शुरू करते हैं करते हैं और अब बारी आती है बैक्राउंड की अब मैं यहाँ पे टीशू पेपर की हेल्प से बैक्राउंड का कलर थोड़ा सा लाइट करूंगी और यहाँ पर मैं हल्का सा ग्रीन का शेड भी आड़ करूंगी और उनको फिर अच्छे से ब्रश की हेल्प से मिक्स कर दूंगी बारी आती है आउटलाइन की जिसके लिए मैं यूज करने वाली हुई यह नॉमल ब्लैक जेल पेन मैं यह प्यलाइब यह बारी आता हमाली हुई झाल यह त्रूंगी जोगो वशल कि एणवी चर्श्व ट्रूंगी आप चलते हमारे दूसरे मिनी पेंटिंग की तरफ यहां पर मैं सबसे पहले बैक्राउंड पेंट करूंगी और उसके बाद मैं बाकी के कलर से एक्ट करूंगी उसके लिए मैं पेपर को पहले ब्राश और वाटर की हेल्प से गीला कर रही यहां भी मैं टीशू पेपर की हेल्प से कलर्स को थोड़ा सा लाइट करूंगी और उसके बाद वापस ते ब्रश की हेल्प से बैक्राउंड को थोड़ा और मिक्स करूंगी और फिर इसको ड्राई होने दूंगी कर दोड़ा और मिक्स करूंगी और मिक्स करूंगी और मिक्स करूंगी कर दोड़ा अच्छा पर यहां पर मैं वाइट मार्कर की हेल्प से कुछ-कुछ टीटेल्स आड़ करने की कोशिश करूंगी और इसी के साथ हमारी ये दूसरी मिनी पेंटिंग भी त्यार है I hope आपको ये पसंद आई हो अब चलते हैं हमारी थर्ड मिनी पेंटिंग की तरफ यहां भी मैं बैक्राउंड को पहले अच्छे से ब्रश और पानी की हेल्प से गीला करूंगी उसके बाद बैक्राउंड में कलर आड़ करूंगी अब ही मैं बैक्राउंड को पहले अच्छे से सूखने के लिए रखतूंगी उसके बाद मैं बाखी की डीटेल्स हैट करूंगी करूंगी अब ही बैक्राउंड अच्छे से सूख किया है तो मैं इसका आउटलाइन कम्प्लीट करूंगी ब्लाक जेल पेन की हेल्प से ऑर इसी के साथ हमारी यह थर्ड मिनी पैंटिंग भी बिल्कुलत तयार है आई होप आपको यह पसंद आई हो सावन सोमवर स्पेशल हमारी ये तीनो में इने पेंटिंग्स तयार है आई होप आपको आज का ये आर्टवर्क, ये ट्यूटोरियल, ये विडियो पसंद आया हो आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा कि आपको कैसा लगा सो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, थांक यू सो मच पर वाचिंग